अलुच कार्बो हाइडरेट तो इलावा मजूद पोशेक्ता तते फाइबर पाचन केर्यानू तंदुरुस्त बढ़ा ओंदे हैं बहुत सारी लोग का ना कहना है कि अलुखानल पार वद्दा है जा मटापा ओंदा है इसलिए यो अलुच कार्बो हाइडरेट तो इलावा मजूद पोशेक्ता तते फाइबर पाचन केर्यानू तंदुरुस्त बढ़ा ओंदे हन अलुच ट्रेट्स हार्मोन तो रिलीज होन तो रोपता है अलुच स्टार्ज, मेगनेशं, फासफोरस, आईरन अते जिंक भी पाये जानदा है फ्राइड अलुखानल पार वद्दा है उबाल के अलुखानल पार हमेशा कटड़ा है पथरी दी समस्या, जो गुर्देच पथरी होन दी है ता बहुत सारे लोग वकवक दोप्टर कोल जान दे हन पर कितो भी फाइदा नहीं होंदा उबले आलू पथरी दी समस्या नो खथम का देंदे हन्, पथरी होंते आलू आदी वर्तों मददगार हुँदी हैं, ज़ो मुच छाले हुदे हन्, उदो नाता सही तरीके ना बुले जान्दा है, अथे ना ही कुछ खाता जान्दा है उबले अलू खाना ये समस्या दूर हून्दी है अलू मुच छाल्यान इसमस्या नो खतम करदे हैं अलूच मेगनेशन पर पूर मात्रा चुन्दा है जो ब्लड प्रेशन नूँ कंट्रोल करता है इसलिए उबले अलूच रूट खाने चाहिए हैं उबले अलूच खाना श्रीरंदत जो सोज हुन्दी है ओह खतम होने शुरू हो जान्दी है उबले अलूच मजूद विटामिन सी, पोटाशियम, विटामिन बी अते होर खानीच प्रदात अंतरिया आते पाचत तर्दच कोई सोज नूँ कटा हुन्दे हैं उबले अलूच स्टार्च काफी मात्रा चुन्दा है इसलिए एहे पाचत करियायनू खेक रख दे हैं अलूच हांच हलके अते पाचांग से सोखे होन कारव उटियां दोरान खतम होई शक्ती दुबारा प्राप्त किती जा सकती है क्योंकि इस्ते स्टार्च दे मात्रा बहुत जादा होती है ब्यूरो रिपोर्ट सांज टिवी ब्यूरो रिपोर्ट सांज टिवी ब्यूरो रिपोर्ट सांज टिवी